Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Bidirectional Visitor Counter बना के देखेंगे अपने Atmega8 और मल्टीप्लेक्स्ड 7 सेगमेंट डिस्प्ले की हेल्प से। सो, अगर आप लोग मेरी इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों ने देखा होगा हम लोगों ने इससे जो प्रीवियस वीडियो है उसमें यूनिडायरेक्शनल Visitor Counter बना के देखा था और वहाँ पर हम लोग एक बहुत छोटी सी प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। वो प्रॉब्लम ये थी कि जब भी हम लोगों का सेंसर कोई ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करता था या फिर जब भी हम लोग अपने बटन को प्रेस करते थे तो उस बीच में हम लोगों का जो 7 सेगमेंट डिस्प्ले है वो थोड़ा सा अनस्टेबल आउटपुट देता था। बेसिकली वहाँ पर हम लोगों के जो तीन डिस्प्लेज होती हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, वो टर्न ऑफ हो जाती थी। और मैंने इसका रीज़न भी आपको बताया था कि ये जो है हम लोगों का बेसिकली डिबाउंस टाइम की वजह से होता है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए मैंने आप लोगों को बताया था कि हम लोग यहाँ पर चाहें तो ये जो 7 सेगमेंट है इनको Timer के इंटरप्ट के थ्रू हैंडल कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर हमको Timer के थ्रू हर 1 मिली सेकेंड के बाद एक इंटरप्ट को जनरेट करना होगा और उस इंटरप्ट के आईएसआर के करस्पॉन्डिंग हम लोग अपना जो ये 7 सेगमेंट है इसको कंट्रोल करेंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी कंसेप्ट के थ्रू अपने 7 सेगमेंट्स को कंट्रोल करके देखेंगे और देखेंगे कैसे हम लोगों का जो Bidirectional Visitor Counter है वो काम करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर अपने सर्किट डायग्राम को देख लेते हैं। सो, ये हम लोगों का सर्किट डायग्राम है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोगों की जो मल्टीप्लेक्स्ड 7 सेगमेंट की डेटा लाइंस हैं इनको हम लोग पोर्ट डी से कनेक्ट करने वाले हैं। और इसके बाद हमारी जो एस एल वन या फिर सेलेक्ट लाइन 1 जो है इसको हम लोग पी सी वन से कनेक्ट कर रहे हैं, एस एल टू को हम लोग पी सी टू से कनेक्ट कर रहे हैं, एस एल थ्री को आप पी सी थ्री से कनेक्ट करेंगे और एस एल फोर को आप लोग, अ, पी सी फोर से कनेक्ट करेंगे। और आपको ध्यान देना है हम लोगों की जो मल्टीप्लेक्स्ड 7 सेगमेंट डिस्प्ले है ये फिलहाल कॉमन कैथोड टाइप की है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसके बाद हम लोग यहाँ पर दो Sensors को कनेक्ट करने वाले हैं अपने Atmega8 के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो हम लोगों का सेंसर है वो एंट्री डोर में लगेगा और जो दूसरा सेंसर है वो एग्जिट डोर में लगेगा। और जो एंट्री डोर वाला सेंसर है इसको हम लोग पी बी जीरो से कनेक्ट कर रहे हैं और जो एग्जिट वाला है वो हम लोग पी बी वन में कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। फिलहाल हम लोगों ने यहाँ पर सेंसर की जगह बटन को यूज किया है क्योंकि प्रोटीएस में आप लोगों को वो सेंसर मिलेगा नहीं, तो इस वजह से हम लोग यहाँ पर बटन को यूज कर रहे हैं। और यहाँ पर आप लोगों को ध्यान देना है फिलहाल हम लोग जो Atmega8 है इसको एक्सटर्नल क्रिस्टल ऑसिलेटर से रन कर रहे हैं और ये जो ऑसिलेटर है इसकी फ्रीक्वेंसी 12 मेगाहर्ट्ज है।
तो यहाँ पर आपकी Timer से रिलेटेड जो भी कैलकुलेशंस होंगी वहां पर आपको 12 मेगाहर्ट्ज के अकॉर्डिंगली ही कैलकुलेशंस को करना होगा, ठीक है। अब समझते हैं हम लोगों का ये जो सिस्टम है वो एग्जैक्टली वर्क करेगा कैसे। तो इस चीज के लिए मैं इसको यहाँ से प्ले कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए इनिशियली हम लोगों का यहाँ पर जो सेवन सेगमेंट है इसमें जीरो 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 और जीरो प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अब जब भी हम लोगों का यहाँ पर एंट्री सेंसर के पास में कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो हम लोगों की यहाँ पर जो वैल्यूज है वो इंक्रीमेंट होगी, और जब भी एग्जिट सेंसर के पास कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो उस कंडीशन में आप लोगों का यहाँ पर जो भी वैल्यूज होंगी वो डिक्रीमेंट होंगी, ठीक है। Now suppose अगर कोई पर्सन हम लोगों के एंट्री डोर के थ्रू अंदर एंटर करता है तो यहाँ पर हम लोगों का जो एंट्री सेंसर है वो उस ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट कर लेगा और उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों की यहाँ पर जो वैल्यू है वो इंक्रीमेंट हो जाएगी। तो देखते हैं जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर ये बटन हम प्रेस करेंगे वैसे ही हम लोगों की यहाँ पर वैल्यू वन हो जाएगी। अगेन इसके बाद अगर कोई दूसरा पर्सन यहाँ से एंटर करता है तो देखिए हम लोगों का यहाँ पर वैल्यू टू हो जाएगी, ठीक है। और फिर से अगर कोई करता है तो ये थ्री हो जाएगी, और ऐसे हम लोगों का यहाँ पर जो वैल्यूज है वो इंक्रीमेंट होती रहेंगी। और यहाँ पर आप देखिए जब भी हम लोगों का यहाँ पर वैल्यू इंक्रीमेंट हो रही है तो स्टेबल आउटपुट अब हम लोगों को यहाँ पर सेवन सेगमेंट में मिल रहा है। जैसे प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देखा था हम लोगों की फर्स्ट, सेकंड और थर्ड जो डिजिट्स थी वो ऑफ हो जाती थी, तो वो प्रॉब्लम अब हम लोगों को यहाँ पर नहीं आएगी, ठीक है। वैसे अगेन अगर आप इसको प्रेस करते हैं तो वैल्यू फोर हो जाएगी। नाउ अब सपोज कीजिए कोई पर्सन एग्जिट डोर के थ्रू यहाँ पर पास होता है तो हम लोगों की ये जो वैल्यूज है वो अगेन यहाँ से डिक्रीमेंट होनी चाहिए। तो देखिए जैसे हम लोग इसको फर्स्ट टाइम प्रेस करेंगे तो वैल्यू फोर से थ्री हो जाएगी। अगेन अगर आप प्रेस करेंगे तो ये डिक्रीमेंट होके टू हो जाएगा। फिर से अगर आप प्रेस करते हैं तो ये वन हो जाएगा और फिर से करते हैं तो ये जीरो हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोगों का ये सिस्टम यहाँ पर काम करेगा। ना इसके बाद हम लोग इस सिस्टम की प्रोग्रामिंग को देख लेंगे। सो प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पर जो सीपीयू है उसकी फ्रीक्वेंसी को डिफाइन किया है 12 मेगाहर्ट्ज। Then हम लोगों ने यहाँ पर जो हेडर फाइल्स है उनको इंक्लूड किया और इसके बाद पोर्ट सी, पोर्ट डी और पीसी वन टू थ्री फोर जो है इनको अलग अलग नामों से यहाँ पर डिफाइन कर दिया है। और नेक्स्ट इसके बाद हम लोग यहाँ पर तीन फंक्शंस को डिक्लेयर कर रहे हैं। सबसे पहला यहाँ पर जो है I N I T timer two नाम का फंक्शन है, इसको बेसिकली हम लोग Timer टू को इनिशियलाइज करने के लिए यूज करेंगे। सेकंड हम लोगों का I N C data नाम का फंक्शन है, ये बेसिकली हम लोगों के डेटा को इंक्रीमेंट करने के लिए यूज होगा। थर्ड हम लोगों के पास यहाँ पर डी ई सी डेटा नाम का फंक्शन है, इसको हम लोग डेटा को डिक्रीमेंट करने के लिए यूज करेंगे। नेक्स्ट इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों ने अनसाइंड इंट टाइप का एक एरे बनाया है और इसका नाम डिजिट है, और इसके अंदर हम लोग बेसिकली कॉमन कैथोड के करस्पॉन्डिंग जो भी हम लोगों के यहाँ पर पैटर्न्स बनते हैं डिजिट्स के उनको स्टोर करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनको हम लोगों ने स्टोर कर लिया। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर इंट टाइप के चार वेरिएबल्स बनाए हैं, डेटा वन टू थ्री फोर, और इनके अंदर बेसिकली हम लोग जो भी सेवन सेगमेंट में डेटा ट्रांसमिट करना चाहते हैं उनको स्टोर करने वाले हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर अनसाइंड इंट टाइप के तीन और वेरिएबल्स को डिक्लेयर किया है, ठीक है। तो इसमें जो हम लोगों का फर्स्ट वाला ये जो है इसका नाम इन सेंसर स्टेटस रखा है। ये बेसिकली जो एंट्री सेंसर के स्टेटस को होल्ड करेगा और ये जो दूसरा वेरिएबल है ये हम लोगों के एग्जिट सेंसर के स्टेटस को होल्ड करेगा। और जो थर्ड वाला है इसका नाम इंटरप्ट काउंट है। ये बेसिकली हमारे नंबर ऑफ इंटरप्ट्स को काउंट करने वाला है, ठीक है। सो नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों के पास यहाँ पर मेन फंक्शन है। Now main function के अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर D D R D is equal to zero X F F लिख रहे हैं। बेसिकली आप लोगों को यहाँ पर जो भी डेटा ट्रांसमिट करना है सेवन सेगमेंट का वो पोर्ट डी के थ्रू करना है, तो उसके करस्पॉन्डिंग आप लोगों को यहाँ पर जो पोर्ट डी है उसका आउटपुट डिफाइन करना पड़ेगा, तो उसके लिए हम लोगों ने ये लिखा है। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोगों ने जो सेलेक्ट लाइंस हैं उनको यहाँ पर आउटपुट डिफाइन करना होगा, तो उसके लिए आप लोगों ने D D R C is equal to zero B zero zero one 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 zero दे दिया। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग यहाँ पर I N I T timer two जो फंक्शन है इसको कॉल कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके बाद आप लोगों को समझना होगा कि ये जो हम लोगों का फंक्शन है इसकी एक्चुअली जो डेफिनेशन है वो क्या है, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन हम लोगों ने नीचे यहाँ पर कहीं लिखी है। तो जब भी हम लोगों का यहाँ पर ये फंक्शन कॉल होगा तो आपका ये जो चीज़ें हैं वो एग्जीक्यूट होने वाली हैं। तो इस फंक्शन के अंदर देखिए सबसे पहले हम लोग जो T C C R two register है इसमें जो W G M two one है और जो सी एस टू टू है इसको वन वन दे रहे हैं। बेसिकली हम लोग यहाँ पर C T C mode use करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर जो W G M two one है इसको वन देना होगा, और 64 प्री स्केलर आप यहाँ पर यूज करना चाहते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको यहाँ पर सी एस टू टू जो है इसको वन देना होगा। नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग यहाँ पर ओ सी आर टू जो रजिस्टर है इसमें वैल्यू इनिशियली 188 दे रहे हैं। यहाँ पर 188 वैल्यू हम इसीलिए दे रहे हैं क्योंकि हम लोग यहाँ पर जो इंटरप्ट है वो हर 1.002 मिली सेकेंड्स के बाद जनरेट करना चाहते हैं, ठीक है। ये हम लोगों के एक्चुअली कैलकुलेशन से आती है। तो एक बार कैलकुलेशन को भी हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं। देखिए, सो यहाँ पर हम लोगों का जो सीपीयू है वो 12 मेगाहर्ट्ज पर ऑपरेट होता है, बट हम लोग यहाँ पर क्या है 64 प्री स्केलर यूज कर रहे हैं। तो आप लोगों का यहाँ पर जो Timer है वो 12 मेगाहर्ट्ज डिवाइड बाय 64 करके जो भी फ्रीक्वेंसी आएगी उससे रन होगा। तो यहाँ पर जो हम लोगों की फ्रीक्वेंसी आएगी ये देखिए आएगी 187.5 किलोहर्ट्ज, ठीक है। ये हम लोगों की फ्रीक्वेंसी आएगी और इसी फ्रीक्वेंसी से हम लोगों का जो Timer है वो भी रन होगा। अब ये जो हम लोगों का फ्रीक्वेंसी इसके करस्पॉन्डिंग अगर आप यहाँ पर टाइम निकालते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर टाइम मिलेगा 5.33 माइक्रो सेकेंड के आसपास, ठीक है। तो अब देखिए अगर आप यहाँ पर ओ सी आर टू में वैल्यू 188 देते हैं तो आ, हम लोगों का यहाँ पर जो इंटरप्ट है वो कितने टाइम बाद यहाँ पर ट्रिगर होगा, इसके लिए आप लोगों को ये जो 5.33 माइक्रो सेकेंड है इसको इंटू करना होगा 188 से। तो अगर आप यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो आपको यहाँ पर जो वैल्यू है वो मिलेगी 1.002 मिली सेकेंड, ठीक है। तो ये हम लोगों की कैलकुलेशन है। अब इसके बाद देखिए हम लोगों को यहाँ पर लोकल और ग्लोबल इंटरप्ट्स को इनेबल करना है। सो लोकल इंटरप्ट को इनेबल करने के लिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर जो टी I am S के रजिस्टर है इसका जो ओ सी I टू बिट है, इसको वन देना होगा। अब ये बिट वन देते ही हम लोगों का यहाँ पर जो कंपेयर मैच इंटरप्ट है वो इनेबल हो जाएगा। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर ग्लोबल इंटरप्ट को इनेबल करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर एस नाम का जो फंक्शन है इसको कॉल कर लेंगे। तो इतना काम हम लोग यहाँ पर I N I T timer two नाम का जो फंक्शन है उसके थ्रू करवाएंगे। अब जैसे आपका यहाँ पर ये चीजें एग्जीक्यूट हो जाएंगी तो अगेन हम लोगों का ये जो प्रोग्राम है मेन के अंदर जाएगा, ठीक है। तो अगेन हम यहाँ पर मेन के अंदर आएंगे। अब मेन के अंदर देखिए हम लोगों का यहाँ पर एक वाइल वन लूप है या फिर आप कह सकते हैं इनफाइनाइट लूप है। अब इस इनफाइनाइट लूप के अंदर हम देखते हैं कि एग्जैक्टली होने क्या वाला है। तो लूप के अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर अपने PB0 और PB1 से कनेक्टेड जो भी सेंसर का स्टेटस है उसको रीड करेंगे और जो भी वहां पर आपका स्टेटस होगा उसको हम लोग वेरिएबल्स के अंदर स्टोर कर देंगे। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर अपनी कंडीशंस को लगा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अगर आप लोगों का यहाँ पर PB0 से कनेक्टेड सेंसर ऑन होगा तो उसके करस्पॉन्डिंग हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले डिबाउंस टाइम देंगे और उसके बाद INC data नाम का जो फंक्शन है इसको कॉल करेंगे। और सेम ऐसे ही अगर आपका यहाँ पर PB1 से कनेक्टेड जो सेंसर है वो किसी भी ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करता है तो उसके करस्पॉन्डिंग अगेन हम यहाँ पर एक डिबाउंस टाइम देंगे और फिर हम यहाँ पर DEC data या फिर डिक्रीमेंट डेटा नाम का जो फंक्शन है इसको कॉल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों का INC data जो फंक्शन है पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, तो इसको समझाने की मुझे ज़रूरत आपको नहीं है, ठीक है। ये हम लोगों का सिंपली यहाँ पर जो भी डेटा डिस्प्ले करवाने वाले हैं उसको इंक्रीमेंट करता है। सेम ऐसे ही हम लोगों का DEC data है, ये फंक्शन क्या करेगा, जो भी यहाँ पर वैल्यू हम डिस्प्ले करवाना चाहते हैं उनको डिक्रीमेंट करता है, ठीक है। तो सिंपल सी ये चीज़ें हैं, इसको समझाने की यहाँ पर फिलहाल ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए हम लोगों का जो प्रोग्राम है ये वाइल वन लूप के अंदर ही बार बार घूमता रहेगा और चीज़ों को एग्जीक्यूट करेगा। और यहाँ पर हर वन मिली सेकेंड के बाद जो हम लोगों का Timer टू है वो कंपैरिजन मैच करेगा और जैसे ही आपका यहाँ पर कंपैरिजन मैच होता है उसके करस्पॉन्डिंग इंटरप्ट हम लोगों का जनरेट होगा और उसके करस्पॉन्डिंग यहाँ पर जो आईएसआर है हम लोगों का एग्जीक्यूट होगा। और इसी आईएसआर के थ्रू हम लोग यहाँ पर जो सेवन सेगमेंट्स हैं उसमें डेटा जो है वो ट्रांसमिट करने वाले हैं, ठीक है। तो उस आईएसआर को समझना आप लोगों के लिए यहाँ पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब उस चीज़ को हम लोग यहाँ से समझ लेते हैं। तो ये हम लोगों का है Timer टू के करस्पॉन्डिंग कंपेयर मैच इंटरप्ट का आईएसआर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग इस आईएसआर के अंदर स्विच केस को सिंपली यूज करने वाले हैं, ठीक है। इसके अंदर आप यहाँ पर इंटरप्ट काउंट जो है इसको स्विच करेंगे। अब इनिशियली इंटरप्ट काउंट जो है इसकी वैल्यू जीरो है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों का यहाँ पर क्या होगा, जब भी फर्स्ट टाइम में यहाँ पर इंटरप्ट ट्रिगर होगा तो केस जीरो जो है वो एग्जीक्यूट होगा। तो केस जीरो के अंदर देखिए हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सबसे पहले सेवन सेगमेंट वन को सेलेक्ट कर रहे हैं, फिर जो भी डेटा आप लोगों को यहाँ पर सेवन सेगमेंट वन में भेजना है उसका जो पैटर्न है उसको ट्रांसमिट कर रहे हैं। फिर इसके बाद हम लोग यहाँ पर इंटरप्ट काउंट जो है इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट कर रहे हैं। तो इसके बाद हम लोगों के इंटरप्ट काउंट की वैल्यू वन हो जाएगी और इसके बाद हम लोगों का यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक होते ही आपका यहाँ पर जो आईएसआर है वो कंप्लीटली एग्जीक्यूट हो जाएगा और इसके बाद आपका ये फिर से मेन में जाएगा। अब मेन में जाने के बाद वन मिली सेकेंड के बाद या फिर one point zero zero two milli second के बाद अगेन आपका इंटरप्ट आएगा। अब यहाँ पर देखिए हम लोगों का जो इंटरप्ट काउंट है इसकी वैल्यू वन हो चुकी है, ठीक है।
तो अब इस केस में देखिए हम लोगों का ये वाला केस चलेगा। तो इस केस के अंदर देखिए हम लोग क्या करेंगे, जो सेकंड वाली सेवन सेगमेंट है इसको सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो भी डेटा आप यहाँ पर सेकंड वाली सेवन सेगमेंट में डिस्प्ले करना चाहते हैं उसको यहाँ से ट्रांसमिट कर देंगे। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो इंटरप्ट काउंट है इसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे। तो अब यहाँ पर जो वैल्यू है वो टू हो जाएगी। फिर से हम लोग यहाँ पर ब्रेक करेंगे तो अगेन आपका ये जो आईएसआर है कंप्लीटली एग्जीक्यूट होगा, फिर मेन में जाएगा, फिर अगेन 1.002 मिली सेकेंड के बाद ये आएगा, ठीक है। फिर अब आपका यहाँ पर क्या है, ये केस टू चलेगा। अब इसमें देखिए हम लोगों का क्या होगा, हम लोग यहाँ पर थर्ड जो सेवन सेगमेंट है इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर जो भी डेटा यहाँ पर ट्रांसमिट करना है उसको ट्रांसमिट करेंगे। देन अगेन हम यहाँ पर इंटरप्ट काउंट की वैल्यू को इंक्रीमेंट करेंगे। तो अब इसके बाद आपकी वैल्यू थ्री हो जाएगी। फिर से आपका एसआर आएगा तो आपका यहाँ पर क्या होगा, थर्ड केस चलेगा। और इस केस में हम लोग यहाँ पर जो फोर्थ वाली सेवन सेगमेंट है इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर इसमें जो डेटा है उसको ट्रांसमिट करेंगे और इसके बाद आप लोग यहाँ पर जो इंटरप्ट काउंट है इसको अगेन जीरो कर देंगे। यहाँ पर इसको फिर से इंक्रीमेंट नहीं करेंगे क्योंकि फिर से अगर अगर आपने इंक्रीमेंट किया तो यहाँ पर केस जो है फोर हो जाएगा। तो केस फोर हम लोगों ने यहाँ पर कोई लिखा नहीं है क्योंकि हम लोग यहाँ पर ये चाहते हैं कि जैसे ही आप लोगों का यहाँ पर फोर्थ में डेटा डिस्प्ले हो उसके बाद अगेन हम लोग यहाँ पर फर्स्ट वाले में डेटा को ट्रांसमिट करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट वाले डिस्प्ले के लिए हम लोगों ने चीज़ों को केस जीरो में लिखा है, इस वजह से आप लोगों को यहाँ पर इसको जीरो करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बेसिकली होगा क्या, हम लोगों का हर 1.002 मिली सेकेंड के बाद जो आईएसआर है वो एग्जीक्यूट होगा और इसमें हर 1 मिली सेकेंड के बाद अप्रॉक्स हम लोग जो डेटा है वो सेवन सेगमेंट में वन बाय वन भेजेंगे, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सा हम लोगों का लॉजिक है और काफ़ी यूजफुल ये हम लोगों का होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग यहाँ से अब बिल्ड कर लेते हैं। सो, बिल्ड हो चुका है प्रोग्राम। नेक्स्ट इसके बाद इसको हम लोग हार्डवेयर में इंप्लीमेंट करके देख लेंगे।
तो हार्डवेयर को हम लोग यहाँ पर प्रोग्राम कर चुके हैं और इनिशियली आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हम लोगों के सेवन सेगमेंट्स में जीरो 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 और जीरो डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। तो अब देखिए हम लोगों का ये वाला जो सेंसर है ये बेसिकली एंट्री गेट वाला सेंसर होगा और ये जो सेंसर है ये एग्जिट गेट वाला है। तो जब भी आप लोगों के एंट्री गेट के सामने कोई भी ऑब्जेक्ट आएगा तो हम लोगों का यहाँ पर वैल्यू जो है वो इंक्रीमेंट होंगी और अगर आप लोगों का यहाँ पर एग्जिट गेट के सामने से कोई गुजरता है या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट वहाँ अगर डिटेक्ट होता है तो हम लोगों का यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं वो डिक्रीमेंट होती हैं। तो अब देखिए जैसे ही हम लोगों के इस सेंसर के थ्रू कोई भी ऑब्जेक्ट पास होगा तो हम लोगों की यहाँ पर जो वैल्यूज़ हैं वो इंक्रीमेंट होंगी, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग, जैसे ही फर्स्ट टाइम हम लोगों का यहाँ से ऑब्जेक्ट पास हुआ तो यहाँ वैल्यू वन हो गई, फिर से अगर कोई पास होगा तो ये टू हो जाएगी, फिर से अगर पास होता है तो ये थ्री हो जाएगी, फिर से अगर पास होता है तो ये फोर हो जाएगी और ऐसे ऐसे आपकी यहाँ पर ये जो वैल्यूज़ है वो इंक्रीमेंट होती रहेंगी, ठीक है। अब इसके बाद सपोज कीजिए अगर आप लोग यहाँ पर एग्जिट डोर से पास होते हैं या फिर ये जो एग्जिट वाला सेंसर है इसके सामने से गुजरते हैं तो इस केस में हम लोगों की यहाँ पर ये जो वैल्यूज़ हैं ये डिक्रीमेंट होंगी, ठीक है। तो देखते हैं इसको। अब जैसे ही यहाँ से ऑब्जेक्ट पास होगा तो ये देखिए यहाँ पर वैल्यू फोर हो गई, फिर से अगर पास करते हैं तो ये थ्री हो जाएगी, फिर से अगर यहाँ से पास होगा तो ये टू हो जाएगी, अगेन वन और फिर से ज़ीरो, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों का यहाँ पर ये जो Bidirectional Visitor Counter है ये काम करता है। और यहाँ पर आप लोगों ने एक चीज़ और ध्यान दी होगी, हम लोगों का ये जो सेवन सेगमेंट है यहाँ पर कंटिन्यूसली वैल्यूज डिस्प्ले कर रहा है, ठीक है। पिछले वाले जो वीडियो में हम लोगों की प्रॉब्लम थी वो यहाँ पर शॉर्ट आउट हो चुकी है। बट अगर इस सिस्टम की भी यहाँ पर बात की जाए तो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल ये सिस्टम फिलहाल नहीं है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर देखिए हम लोगों ने जो डिबाउंस टाइम है वो 200 मिली सेकेंड्स रखा है, ठीक है। तो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पर 200 मिली सेकेंड से ज़्यादा यहाँ पर रहेगा तो ये वैल्यूज़ देखिए आपकी ऑटोमेटिकली यहाँ पर इंक्रीमेंट होती रहेंगी, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज इस सिस्टम का है। अब यहाँ पर एक आ, काम ये हो सकता है कि आप लोग अपने डिबाउंस टाइम को बढ़ा लीजिए, ठीक है। अब सपोज कीजिए आपने डिबाउंस टाइम यहाँ पर रख लिया थ्री सेकेंड्स, ठीक है। अब थ्री सेकेंड्स अगर आपने रखा तो ये प्रॉपर चलेगा। बट यहाँ पर एक और प्रॉब्लम इस केस में भी आती है। वो प्रॉब्लम यहाँ पर ये है कि जब आप लोगों का यहाँ पर डिबाउंस टाइम चल रहा होगा थ्री सेकेंड का, उस बीच में अगर कोई चीज़ आपकी इस वाले सेंसर से निकलती है, गुजरती है, तो उस केस में देखिए आप लोगों का ये वाले सेंसर का जो इनपुट है ना वो कंप्लीटली इग्नोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं हम लोगों के इस सिस्टम की। अगर आप लोग इन प्रॉब्लम्स को ओवरकम करना चाहते हैं तो सबसे बेस्ट मेथड यहाँ पर ये है कि आप ये दोनों जो Sensors हैं इनको एक्सटर्नल इंटरप्ट के थ्रू हैंडल कीजिए, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों ने यहाँ पर एक्सटर्नल इंटरप्ट को नहीं पढ़ा है तो फिलहाल मैं वो चीज़ आपको नहीं बताऊंगा, बट आगे आने वाली वीडियोस में पहले जब हम लोग एक्सटर्नल इंटरप्ट के टॉपिक को कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद ऑफकोर्स मैं यहाँ पर एक और वीडियो इस विजिटर काउंटर पे बनाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।